दर्शको जिस इस्त्री की जनम कुड़ी में प्रत्म भाव में सूरे या मंगल बैठे हों तो इस इस्त्री को अपने जीवनें पती का ब्लोग उठाना पड़ता है यानि उसे किसी ना किसी कारण अपने पती से दूर रहना पड़ता है जनम कुडली में पर्थम भाव को सबसे महत कुड माना गया है हम बात इहां पर इस्त्री जाती की बात कर रहे हैं पुरुष जाती की नहीं इस्त्री जाती के पर्थम लगन में पर्थम भाव में लगन में यदि सूर्य और मंगल हैं तो ऐसी इस्त्री को जीवने पती का कश्ट उठाना पड़ता है और यदि लगन मेरा हूँ या केतु हूँ तो ऐसे इस्त्री को अपने जीवन में संतान का विदुख सेहना पड़ता है और यदि शनी बैठे हूँ ऐसी इस्त्री की धन संबंदी समस्या बनी रहती हैं जनम यदि शुक्र हो, गुरू हो, बुध हो, तो ऐसी इस्त्री सबको प्रिये लगने वाली होती है, मदुरुभाशनी होती है, परिवार्जनों की प्रिये होती है, और यदि लगन में चंद्रमाव बैठे हों, तो ये अच्छा नहीं माना जाता, ऐसी इस्त्री को कफ संबंदी क कोई न कोई रोग रहता है आप भी अपनी जन पत्री को देख सकते हैं कि लगन में यानि प्रत्म भाव में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है